पुर्व जहाज रानी मंत्री यानि की शिपिंग मेनिस्टर अपने कारियले में MBPT और NTC द्वारा बकाया भुपतान करने के लिए दिये जा रहे नोटीस के बारे में चल्चा करने के लिए जिसे SBS में इंचिनियर बिल्डिंग जैसे कुछ BPT भवनों और अवकाश नोटीसों को दिया जा रहा है श्री मिलिन देवरा ने कहां की सपर्ष्ट रूप से कहां गया है कि केंद्र सरकान ने पहले से ही कुछ नोकशाओं के साथ पूरे भारत में मुंबई, महाराष्ट्र में संपूर्ण NTC, MBPT और LIC संपतियों को पेचने की योजना बनाई है अब इसे केंद्रिय के समर्तन से पूरी ताकत से लागू किया जा रहा है श्री मिलिन देवरा जी ने किरायदारों और कॉंग्रेस पार्टी का अपना श्वसन और पूर्न समर्तन दिया है श्री देवरा ने भी जोर दिया मैं ससुंडा, कुलाबा, खिला, कौर्णक बंदर, दाना बंदर और दारुखाना सेवरी के सबी किरायदारों से सबी एक्जूड होने का अनुरुखत करता हूँ स्वाय और एक छाता बनाएं हमें राजनितिक समर्तन के साथ उच्चिती उजना और रननिती के साथ आगे बढ़ना होगा इसके अलावा श्री मिलिन देवरा ने कहां MBPT के खिलाब लडने के लिए जो अब मुंबई पोर्ट ऑथारिटी बन गया है और भविश्यमन निगम भी बन जाएगा वे हर किरायदार और भवन को बे दकल करेंगे जिनके पास लीज इशू है और बकाया राशी का बुखता नहीं है आज की बैटक में श्री मिलिन देवरा ने MBPT, NTC और LIC समू के किरायदारों रहने वाले और वांची एक सदस्यों के साथ समन्विया करने के लिए कुछ सदस्यों को निगता किया है आज हमरा मीटिंग मिलिन देवरा जी के साथ हुआ वेरी वेरी कोपरेटिव और उनका कहना यह है कि आगे चलके जो होने वाले है उनको अभी से पता है कुकि वो एक शिपिंग मिनिस्टर काफी सालों तक रहे चुके है तो अभी जो ट्रस्ट है उसको ऑफोरिटी बनाएंगे पात में कोपरेशन बनाएंगे और सब को खाली कर देंगे मतलब वो ऐसे सफाया कर देंगे तो इसके लिए उनिटी इस वरी इंपोर्टन अभी भी सत ताइम है सब के पास जाग जाओ और साथ में यूनाइट होके लडो लडो या वोटेवर जो भी प्रोटेस्ट ना इम नाट सेंगे लडो बट बट अधिस कम तोगेधर एंडू स आज की मीटिंग के वहारी हुई है मिजन तेजर जी पिसाथ में हमें यही समझ में आती है कि हमारी जो पोजिशन है वो बहुत खराब है हमें इस बात का एसास हो रहा चलिए कि अगर हम एक नहीं रहेंगे अगर हम अभी नहीं जागेंगे तो आने वाज़ हाला वक्त हमारे लिए बहुत खराब हो जितने टेनेंट हैं जितने लैनलोड हैं जितने लोग जब तक के इखटा होके भार नहीं निकलेंगे तब तक हमारी हाला बहुत खराब होगी जेवरा जी ने फूरी कोपरेशन देने की बात की है उनकोंने बड़े खुल के बात की कि आप जहां से आपकी मदद होती है, आप ले लीजिए, कोई इसमें दिकत नहीं, उनका दिल साफता, उन्होंने बोला बस हम आपके साथ हैं, इक चीज में हमारा पूरा हेल्प आपके मिलेगा जब भी आपको जिस भी मोर पे चाहिए, बस हम यही बोच सकते कि अब जाग ज ऑप सबसे हैं, आप उसे हम जापसाटामे चीजानायो उजल करने यहीं उन्होंने जापसाट्मेटिके